उत्तर प्रदेश का यहाँ पर पारस अस्पताल को सील कर दिया गया है। ये वही अस्पताल है जो कि कल काफ़ी ज़्यादा चर्चा में आया था, क्योंकि यहाँ पर कथित रूप से एक oxygen mock drill का आयोजन किया गया था, जिसकी वजह से ऐसा बताया जा रहा है कि 22 मरीजों की मौत हो गई थी। हालाँकि ये पूरा का पूरा मामला अभी जाँच का विषय बना हुआ है, लेकिन इन सब के बीच में अस्पताल को सील करने की बड़ी कार्रवाई की जा रही है। साथ ही इस अस्पताल में जो मरीज भर्ती थे उनको भी दूसरे अस्पतालों में शिफ्ट करने की प्रक्रिया को शुरू कर दिया गया है। और आपको बता दें कि ये जब शिफ्टिंग ऑफ पेशेंट्स चल रहा था, दूसरे अस्पतालों में ले जाया जा रहा था, तब पुलिस का भी भारी बंदोबस्त इस अस्पताल के पास मौजूद था। आपको बता दें कि ये वही पारस अस्पताल है जिसके मालिक का भी एक वीडियो वायरल हुआ था और इस वीडियो में अस्पताल का मालिक अरिंजय जैन मरीजों की ऑक्सीजन को बंद कर mock drill करने और 22 मरीजों की मौत की बात कह रहा है। और इन सब के बीच में एक बार फिर से अस्पताल के मालिक अरिंजय जैन की तरफ से बयान आया है। एक बार फिर से उन्होंने अपने आप को पूरी तरीके से निर्दोष बताया है। आपको बता दें, इस वायरल वीडियो पर अपनी सफाई देते हुए अरिंजय जैन ने कहा कि वीडियो में उन्होंने गलती से mock drill शब्द का इस्तेमाल कर लिया था। दरअसल अस्पताल में कोई भी mock drill नहीं हुई और किसी भी मरीज की मौत की बात पूरी तरीके से गलत है।
हमने उसे बाई मिस्टेक कह लीजिए या इनोसेंसी में कह लीजिए mock drill बोल दिया है। कोई ऐसी सो कॉल्ड mock drill नहीं चलाई गई। हमने पेशेंट को इंडिविजुअली ऑक्सीजन लेवल्स के लिए चेकअप किया कि किसको कितने मिनिमम लीटर्स पे मेंटेन कर सकते हैं। ये mock drill जो वर्ड बोला गया है, mock drill का मतलब कोई सेंट्रल रूम में जाकर के ऑक्सीजन को बंद नहीं किया गया है, कट ऑफ नहीं किया गया है कि अब अब छटपटाने दो मरीजों को, ऐसा नहीं है। ऑक्सीजन को इंडिविजुअलाइज किया गया है बेड साइड। जो 22 डेथ का भ्रामक प्रचार किया जा रहा है, मुझे हत्यारा बताया जा रहा है, वो बिल्कुल गलत है।
और आपको बता दें, इन इस पूरे विवाद के बीच में पारस अस्पताल के मालिक का वीडियो वायरल होने के बाद काफ़ी ज़्यादा लोगों का गुस्सा भड़क रहा है। लगातार हम देख रहे हैं, कल से ही ऐसी खबरें आ रही हैं कि बहुत सारी संख्या में प्रदर्शनकारी अस्पताल के बाहर इकट्ठा हो रहे हैं और अस्पताल के स्टाफ से कई सवाल भी कर रहे हैं। कुछ लोगों ने मंगलवार को अस्पताल के बाहर प्रदर्शन किया और इन लोगों के साथ भी अस्पताल के कर्मचारियों ने कथित रूप से मारपीट भी की है और इस पूरे मामले में अब पुलिस ने शिकायत दर्ज की है।